हेलो फिर्ट्स आज माला अलम मूवी का डिवीव करने वालों इसका नामे का पा तो चले डिवीव शुरू करते हैं यह एक गैंग्सर ड्रम है यह फिरीवेंज ड्रम ही कह सकते हैं जो की बहुत एक slow 1 फिल्म है और बात कर इसकी कास्ट के वारे में तो कास्ट पहे हैं प्रितिराज, शुकुमार, अन्ना बेन, असीवाली, दिलिश पोठान, जगदीश और अपणना बालामूर अलिए इसको डायेट कहा है साजी केलाश ने, साजी केलाश मेरा एक बहुत ही पसंद देदा डायेट तरे उसका पहला जो में देखा था अड़ू आब मुझे काफी अपना बेन फिल्म को लेकि एक्सपेक्टेशन मेरा रहता है कि उनलों का मेकिंग, उनलों का फिल्मेकिंग स्टाइल, नैयाशन स्टाइल, अलब, टेक्निकलिटी, सब कुछ में मुझे एप्लस नदर आता है इसमें भी मेरा एक्सपेक्टेशन बहुत ही था और मैं सच बहुत है यह एक स्लो वन फिल्म में थोड़ा बिल्डब लेता है पहले 30-40 मी मलदब नहीं बोलेंगा लेकिन फेहले 20-30 मी थोड़ा मलदब काफी जादा बिल्डब है उसके बाद ही शुरू होता है लेकिन वह बिल्डब जो होगा जब आपको अफो लगेगा लेकिन उसक सबसे पहले जिस चीज के बारे मौलना कह दूंका पृट्प कर देता है लिखा गया बहुत ही अच्छा स्विंप और उसके बारत है डायेटeles त्सका अलगकर वेड़ा बहुत ही अच्छा बहुत बहुत ही अच्छा में बब जिस तरीके से इतना सारे कैट्धश को उन्हों के बावजुद भी है ही, आपकोो predictable कुछ हार्य तक वेख सकता है लेकिन कुछini आप सोचोंगे कि यह क्या यह predictable हो सकता है क्या यह ी twist होगा लेकिन वही truth होता है लेकिन फिर फिर भी वो जो मदला ब सस्वे स्विन्स यहां पर create क्यागया है वो मुझे कफी भरपूर है और वो भी एक मदलब एकदम सही टाइम में है एक एक समय जहां पर एक्षन का जरूर थे वहाई पर एक्षन है और बीजेम भी कमाल के साथ और प्रित्राज सुकुमान अन्यास कोटा मदू मलब इस करेक्टर के ऊपर एक अलग से स्पीन अफ चाहिए मुझे मलब इतना अच्छा कारेक्टर, इतना आच्छी तरीके से वह बात करता है डाले डेल सुकुमान को मैं जब-भी बहु달 देखता है कि इसका जो अलग फिलины पहले वाला स्ट में उससे एक्तिंग कित्ना डिफरेंस है कितना अलग कोड़िए पूरा लग अलग ये प्लास है वो Cinematography और Making Style मैं ने जो पहले ही बला मालालाम फिर्म का यूज पी होता है Cinematography और Making Style Making Style पहले होता है सबसे अच्छा जो रहता है Narration Style कहानि कैसे बोल रहा है Storytelling कैसा है तो यहां पर भी सब साथे चेंपसी स्पॉलो किया गया है storytelling कमाल का है जैसे शुरू होता है वो एकदम crime scene में आकर रुखता है और जैसे जैसे कहानी घुमता रहता है जैसे जैसे हमको बताया जाता है पूरा चीज के बारे में पूरा यह जो relationship है गैंस्टर के बारे में और यह जो पूरा कैसे क्या हूँ आता कैसे किसका क्या relationship था कौन क्या कर रहा है spoon fitting नहीं आप खुद को समझना पड़ेगा धिरे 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 कर अनफोल्ड होता है तो यह सब चीज को अच्छा लगा मलब बहुत ही mature filmmaking है यहाँ पे ऐसा नहीं कि कोई audience को समझाने के लिए बनाएगा है मलब डिरेक्टर अपनी तरीके से दिखा है अब आप खुद समझ लो और सबसे अच्छा point यह जो plot है जो gangstar drama है, revenge drama है इस plot को पकड़के रखा है पूरा film को जोड़के मलब और जो connection है मलब कोई subplot दिखा भी रहा है उसके साथ plot का connection है वो भी बात में जाके या फिर पहले से ही establish होता है मलब कोई फालतू का ऐसा subplot घुसा दिया जिसका कोई जरूरत नहीं ऐसा नहीं है और एक जो gangstar drama है वो फिल पूरा film तक आपको देगने को मिलेगा ऐसा नहीं कि एक genre करते किसी और genre में भूज गया है ऐसे gangstar genre का film में पूरा gangstar genre ही बनाया गया है और last में cliffhanger भी छोड़के रखा है पार्ट टू के लिए जो कि मुझे कमाल का cliffhanger लखा और जिस तरीके पर ये movie खतम होता है जहां पर जाके ये movie खतम होता है उस जगह आपका hype जो है next part के लिए ये party कैसे खतम हुआ इसके लिए आपका expectation और बर जाएगा मैं सच करें तो part 2 के लिए expectation आपका बहुत हाई हो जाएगा और ये movie भी overall movie आपको कमाल का लगएगा मतलब वो जो twist है climax है वो मुझे कमाल का लगा बहुत ही realistic है और बहुत ही straight forward है ये बहुत ही ऐसा बुल सकते है कि आप बहुत सरे गांगस्टर movie सी इंस्पार है लेकिन फिर भी यहां पर जो नए शीं स्टाइल है जो फिल्म में की स्टाइल है जो स्टोरी टेनिंग है वो मुझे फिर भी अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही अच्छी तरीका से निवाया गया गया, इस सब कुछ, ओवर राल ये एक वान टाइम अच्छा गल तो नहीं बूलंगा, उससे भी ज्यादा है, एक बहुत ही अच्छा गैंग और अगर आपने मुवी देख चुकी है तो कॉमेंट मेंसे करें बाते आपको मुवी कैसा लगा और वीडियो को लाइक करना, कॉमेंट करना, श्याय करना चाहिए को सबस्क्रीब कर देना और तब तक के लिए गुडवाई टिक करें जल्वी, मिद्दा के लोड़े करें, बुल्वाई